तो फ्रेंड्स, Budgies Parrots का एक प्यारा सा Setupvisit करने आए हैं हम। सात पेयर Budgies Parrots हैं, सातों के सातों एडल्ट पेयर हैं और सात मटकियां लगी हैं इस केज में। ब्रीडिंग भी हो रही है तो ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी आपको चेक कराएंगे और साथ ही साथ इनके यहाँ पर अंडों की फर्टिलिटी भी चेक करेंगे। तो आपको दिखाएंगे कि किस तरह से अंडों की फर्टिलिटी को चेक किया जाता है मोबाइल की टॉर्च में। और इनके यहाँ पर कुछ अंडे छोटे साइज़ के निकले हैं तो वो भी आपको दिखाएंगे कि कितना छोटा साइज़ है अंडे का, और इस तरह के अंडे अगर आपके यहाँ निकलें तो उसमें बच्चे वगैरह नहीं बनते हैं। तो video बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो video को पूरा ज़रूर देखिएगा। और जो भाई चैनल से नए जुड़े हैं तो भाई Budgies Parrots से रिलेटेड, Setupvisit से रिलेटेड वीडियोस हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं। तो दोस्तों ये सात पेयर Budgies Parrots का प्यारा सा सेटअप है और सभी Parrots इनके यहाँ पर Budgies Parrots के साइज़ बहुत अच्छे हैं, सभी हेल्दी और एक्टिव बर्ड हैं इनके यहाँ पर। तो इस केज का जो डायमेंशन है दोस्तों, इसकी दो फीट जो है लंबाई है इस केज की, और इसकी दो फीट गहराई है और ढाई फीट इस केज की ऊंचाई है। तो इसमें सात मटकियाँ इन्होंने लगा रखी हैं और सभी बर्ड इनके यहाँ पर एक्टिव और हेल्दी हैं। ब्रीडिंग भी हो रही है, कुछ बच्चे वगैरह भी निकल आए हैं तो वो ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी आपसे शेयर करेंगे। इसके अलावा दोस्तों इनके पास एक फिंचिस का छोटा सा सेटअप है, तीन पेयर फिंचिस भी हैं, वो भी आपको दिखाते हैं। तो चलिए पहले आपको लेकर चलते हैं, ब्रीडिंग प्रोग्रेस दिखाते हैं इनकी। तो कैमरा ले जाते हैं केज के अंदर और दिखाते हैं मटकियों के अंदर क्या प्रोग्रेस चल रही है। तो कैमरा ले आए हैं अंदर केज के, तो आप देख सकते हैं इसमें दो बच्चे निकले हुए हैं और वाइल्ड Budgies की ग्रीन फीमेल बैठी है मटकी के अंदर। कुछ अंडे भी पड़े हैं जो कि अब ख़राब हो चुके हैं और इसमें एक बहुत छोटे साइज़ का अंडा भी नज़र आ रहा है। तो मटकी बाहर निकाल कर इनको चेक करेंगे, अंडे भी दिखाएंगे आपको। तो फ़िलहाल दूसरी मटकी की तरफ आ चुके हैं, इस मटकी में भी पांच अंडे हैं दोस्तों। तो अगली मटकी चेक करते हैं, तीसरे नंबर की मटकी, उसमें क्या प्रोग्रेस है, तो लेकर चलते हैं मटकी की तरफ। तो दोस्तों ये मटकी में एक अंडा है, इस मटकी में भी दोस्तों। अगली मटकी दिखाते हैं आपको। तो ये मटकी खाली है दोस्तों, इसमें कुछ भी नहीं है। तो अगली मटकी दिखाते हैं आपको, चेक कराते हैं। तो ये मटकी भी दोस्तों खाली नज़र आ रही है, इस मटकी में भी कुछ नहीं है। तो अब अंडे की फर्टिलिटी चेक करते हैं मटकी निकाल कर। तो दोस्तों ये मोबाइल की टॉर्च है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए अंडा हमने रखा मोबाइल की टॉर्च पर, अब आप देख सकते हैं इसमें येलो येलो सा शेड नज़र आ रहा है। इसका मतलब अंडा अनफर्टाइल है, अंडे में फर्टिलिटी नहीं बनी है, बच्चा नहीं है।
तो ये दूसरा भी अंडा मैं आपको दिखा देता हूँ, ये भी इनफर्टाइल है और सभी अंडे जितने भी हैं ये इनफर्टाइल अंडे हैं। येलो येलो आपको नज़र आ रहा होगा, जो अंडे फर्टाइल होते हैं उसमें रेड लाइन नज़र आ जाती हैं दोस्तों। तो ये मटकी भी निकाल ली है हमने, अब इसमें दिखाते हैं आपको। देखिए ये दो बच्चे हैं, दो अंडे ये ख़राब हो चुके हैं और एक अंडा देखें आप कितने छोटे साइज़ का है, तो इसको हाथ पर लेकर दिखाते हैं आपको। तो देखें दोस्तों ये अंडे अब हमने निकाल लिए हैं। दो अंडे नॉर्मल साइज़ के हैं और एक अंडे का साइज़ देखें कितना छोटा है। तो इस तरह के अंडों में कभी बच्चे वगैरह नहीं निकलते हैं, ये अंडे ख़राब होते हैं। तो इनके पास बराबर में ही ये एक सेटअप है दोस्तों, फिंचिस का सेटअप है और तीन पेयर फिंचिस के हैं, तीन मटकियाँ लगा रखी हैं इसमें, लेकिन अभी ब्रीडिंग वगैरह नहीं हुई है इनके यहाँ पर, पेयर वगैरह सेट हो रहे हैं। तो ये एक फिंचिस का भी सेटअप है, इसमें अगर ब्रीड वगैरह होगी तो वो भी आपसे शेयर करेंगे। बहुत छोटा सा प्यारा सा ये फिंचिस का सेटअप है। तो दोस्तों ये Budgies Parrots का जो सेटअप है ये देख सकते हैं आप इनका, और ये इन्होंने रख रखा है अपनी बालकनी में और काफ़ी अच्छे से साफ़ सफाई की हुई है, प्लांट्स वगैरह भी लगा रखे हैं इन्होंने। तो इस तरह का जो है छोटे केज बहुत प्यारे से सेटअप होते हैं दोस्तों और बहुत अच्छे लगते हैं और इनमें Budgies Parrots ब्रीड कर देते हैं। ज़्यादातर भाइयों के पास इसी तरह के सेटअप होते हैं। आप देखेंगे ऊपर से लुक है इस तरह से और बर्ड्स दिखाते हैं आपको, देख सकते हैं ये बर्ड वगैरह हैं इनके। तो सभी बर्ड इनके हेल्दी और एक्टिव हैं और बहुत अच्छा साइज़ है सभी बर्ड्स का इनके यहाँ पर। तो दोस्तों ये एक Budgies Parrots का प्यारा सा Setupvisit करने आए थे हम। तो सेटअप आपको कैसा लगा? सेटअप अच्छा लगता है तो दोस्तों लाइक कीजिएगा और जो भाई चैनल से नए जुड़े हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। तो इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी अगली video में। Okay, good bye.